Hello everyone, welcome back to Tina classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने अपने एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं current affairs के वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हाल ही में न्यूज़ में थे और आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा for more such informative videos. Now let's get started to our first question. पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है the biography of a failed venture नामक पुस्तक किसने लिखी है। तो देखिए ये क्या है, ये बुक का नाम आपको दिया गया है the biography of a failed venture. आपसे पूछा गया इसके राइटर कौन है। ऑप्शंस दिए गए हैं आपको प्रशांत किशोर, चेतन भगत, अनिल कुमार, प्रशांत देसाई। तो आप अपना आंसर जल्दी से गेस कर लीजिए, फिर हमें बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। I hope अब तक आप गेस कर चुके होंगे। तो देखिए इसका correct answer option D Prashant Desai. तो ठीक, इसका करेक्ट आंसर क्या है, प्रशांत देसाई, जिन्होंने बुक लिखी है the biography of a failed venture. ठीक है, इस बुक के राइटर हैं प्रशांत देसाई। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। चलिए देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। उसमें आपसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा गया है एफ आई डी ई विश्व कप 2021 को किस देश के खिलाड़ी जैन क्रिस्टोफ डूडा ने जीता। तो देखिए world cup 2021, F I D E world cup 2021 को जीता किसने है, तो उस प्लेयर का नाम आपको दिया गया है जैन क्रिस्टोफ डूडा। ठीक है, आपसे पूछा क्या गया है कि ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं या फिर ये किस देश के खिलाड़ी हैं। तो देखिए ऑप्शंस आपको दिए गए हैं पोलैंड, अमेरिका, जापान, चीन। तो आप हमें बताएं जल्दी से इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पोलैंड। तो ये जो प्लेयर हैं जिन्होंने F I D world cup 2021 जीता है, ये पोलैंड से बिलोंग करते हैं। इनका नाम है जैन क्रिस्टोफ डूडा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question number three. Question number three में आपसे क्या पूछा गया है, हाल ही में बांग्लादेश के coalition on disaster resilient infrastructure C D R I में शामिल होने के बाद कुल देशों की संख्या कितनी हो गई। तो देखिए सी डी आर आई, ठीक है, इसका फुल फॉर्म आपको दिया गया है ऊपर, coalition on disaster resilient infrastructure. ठीक है, ये एक तरीके से ऑर्गेनाइजेशन है, संगठन है, जिसमें अभी हाल ही में बांग्लादेश शामिल हुआ है। तो इसमें आपसे पूछा गया है कि बांग्लादेश के शामिल होने के बाद अब इसमें कुल देशों की संख्या कितनी हो गई है। ऑप्शंस हैं 21, 31, 25, 29। तो जल्दी से आप अपना आंसर गेस कर लीजिए। I hope अब तक आपने अपना आंसर गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ठीक है, इसमें पहले कितने मेंबर थे? तो पहले 24 मेंबर थे और हाल ही में इसमें बांग्लादेश ऐड हो गया। ठीक है, बांग्लादेश इसमें ऐड हो गया तो अब टोटल इसकी वो कितनी हो गई है? तो 25। ठीक है, अब इसमें 25 कंट्रीज हैं इंक्लूडिंग बांग्लादेश। और इसका फुल फॉर्म क्या है सीडीआरआई का? Coalition on disaster resilient infrastructure. ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, डिजास्टर मैनेजमेंट से था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को और इसे भी अच्छे से आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है? भारत का पहला वाटर विला, वाटर विला कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो देखिए इंडिया का पहला वाटर विला कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है दिल्ली, लक्षद्वीप, लद्दाख, जम्मू एंड कश्मीर। तो आप हमें बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या है? तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी लक्षद्वीप। ठीक है, भारत का पहला वाटर विला लक्षद्वीप में स्थापित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, और ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था, आप इसे जरूर से याद कर लीजिएगा। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी ने महाराष्ट्र में ग्रामीण सड़कों के निर्माण के लिए कितने मिलियन डॉलर, ये क्वेश्चन का मेन पार्ट है, कितने मिलियन डॉलर के अतिरिक्त ऋण को मंजूरी दी है? तो देखिए एडीबी ने हाल ही में महाराष्ट्र में आपसे पूछा है क्वेश्चन में कि कितने मिलियन डॉलर की अतिरिक्त ऋण को मंजूरी दी है और किस लिए दी है? ग्रामीण सड़कों के निर्माण के लिए। ठीक है, महाराष्ट्र में ग्रामीण सड़कों के निर्माण के लिए एडीबी ने कितने मिलियन डॉलर के अतिरिक्त ऋण को मंजूरी दी है, ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन हैं यूएसडी 300, यूएसडी 200, यूएसडी 500, यूएसडी 150। अगर आपको अपना आंसर आता है तो आप जल्दी से गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option A USD 300। ठीक है, एडीबी ने महाराष्ट्र में ग्रामीण सड़कों के निर्माण के लिए यूएसडी यूनाइटेड स्टेट्स डॉलर 300 अतिरिक्त ऋण को मंजूरी दी है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, हाल ही में आईटी क्षेत्र के लिए राजीव गांधी पुरस्कार की घोषणा किस राज्य सरकार ने की है? तो देखिए किस लिए की है? आईटी क्षेत्र के लिए की है। किस पुरस्कार की घोषणा की है? राजीव गांधी पुरस्कार की। और आपसे पूछा क्या गया कि किस राज्य सरकार ने ऐसा किया है? देखिए आपको ऑप्शंस दिया गया गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान, मध्य प्रदेश। तो आप हमें बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option B Maharashtra. ठीक है, महाराष्ट्र राज्य सरकार ने आईटी क्षेत्र के लिए राजीव गांधी पुरस्कार का घोषणा किया। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, आप इसे जरूर से याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इस वीडियो में अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, हाल ही में एनईपी 2020 के कार्यान्वयन पर आदेश जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो देखिए आपको ऑप्शंस दिए गए हैं कर्नाटक, बिहार, उड़ीसा, केरल। आप हमें जल्दी से अपना आंसर बताएं, अपना आंसर गेस कर लें। आई होप अब तक आपने अपना आंसर गेस कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कर्नाटक। ठीक है, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है उसको भारत का पहला राज्य बन गया कर्नाटक, जिसने इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया, कार्यान्वयन करना प्रारंभ कर दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता मनलिया चमन लाल पर डाक टिकट किसने जारी किया है? तो देखिए आपसे पूछा गया है कि डाक टिकट किसने जारी किया है मनलिया चमन लाल पर, जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता है। ऑप्शन है रामनाथ कोविंद, नितिन गडकरी, नरेंद्र मोदी, वेंकैया नायडू। तो आप अपना आंसर जल्दी से गेस कर लीजिए। आई होप अब तक आपने अपना आंसर गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी वेंकैया नायडू। हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता मनलिया चमन लाल पर डाक टिकट जारी करने किसने किया है? तो वो है वेंकैया नायडू ने। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाल ही में भारत और किस देश के बीच अल मोहम्मद अल मोहम्मद अल हिंदी, ठीक है, अल मोहम्मद अल हिंदी 2021 नामक पहला नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया। देखिए ऑप्शन है कतर, यूएई, मॉरिशस, सऊदी अरब। तो आप हमें बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने अपना आंसर गेस कर लिया होगा। तो देखिए इसका correct answer option D Saudi Arab. ठीक है, हाल ही में भारत और सऊदी अरब के बीच अल मोहम्मद अल हिंदी नामक पहला नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया है। ठीक है, ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट था। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो कि इस वीडियो का लास्ट है बट इंफॉर्मेटिव क्वेश्चन है। तो देखिए आपसे इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, हाल ही में climate change 2021 the physical science basis शीर्षक से अपनी छठी मूल्यांकन रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? ठीक है, ऑप्शन है World Bank, intergovernmental panel on climate change, International Atomic Energy Agency, World Trade Organization. तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हमें बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। आई होप अब तक आपने अपना आंसर गेस कर लिया होगा। आंसर होगा option B, intergovernmental panel panel on climate change. ठीक है, इन्होंने अपनी छठी मूल्यांकन रिपोर्ट, सिक्स रिपोर्ट जारी की है, जिसका उन्होंने टाइटल क्या रखा था, climate change 2021 the physical science basis.
ठीक है, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ज़रूर से याद करिएगा। इन्वायरमेंट का क्वेश्चन है जो कि अब हाल ही में अभी जो क्वेश्चन का ट्रेंड है, अगर आप एनालाइज करेंगे इसी ईयर हुए पेपर्स के, तो अब उनमें इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस ज़्यादा आ रहे हैं, current affairs में से इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जा रहे हैं आपसे। ठीक है, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। अगर आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और लेटेस्ट अपडेट के लिए या रिसेंट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। Thank you so much for watching. मिलते हैं आपसे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम आपके लिए दूसरी इन्फॉर्मेशन लेके आएंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। All the very best.